के बेटी बहन को बलात्कार किया गया, दलित समाज को गोली मारा गया और ये बेशर्म थाना अध्यक्ष कायर और नामर्द चूड़ी और साड़ी पहनकर थाना में बैठे रहता है। इसको यहाँ किस लिए बैठा गया है? फॉरवर्ड को झूठा करने के लिए, फॉरवर्ड को दलाली करने के लिए, फॉरवर्ड की दलाली कर समाज के बेटा बेटी के रेप हत्या और चंद्रशेखर भी आकाश जगह आंदोलन किए तो नाम बता दीजिए। लूट का, चोरी का आवेदन को मोटा रकम में बेचने का काम करता है, जिसका सबूत हमारे पास है।
के बच्ची को अगर या बच्चा को हत्या होता है तो उसको खाना पीना देने का प्रावधान है। अपराधी गिरफ्तार नहीं होता है तब तो उसको सुरक्षा मुहैया कराने का थाना का जिम्मेदारी बनता है कि नहीं?
बात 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 करो, सुनो कहेगा, तुम कहेगा सुनो नहीं, सुनिए हो ये कह रहे सुनो, हम लोग का मान सम्मान नहीं है मैम। गाली गाली आपको तो संविधान को जूता से भी किया जाना तो कम है, गाली आपको तो संविधान को जूता से भी किया जाना तो कम है। तुम क्यों किसको बोलो? हम बोला तुमको, तुम आप बोलो ना, मैं भी बोलूंगा।
साथियों, बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने जो भारत का संविधान बनाया, जिसमें दलित, पिछड़े, आदिवासी, इस देश के मूल निवासी तथा सर्व समाज के लोगों को बराबर न्याय देने का अधिकार उस संविधान में दिया और उस संविधान को इतना मजबूत बना दिया कि सभी व्यक्ति को बराबर इंसाफ मिल सके। लेकिन कुछ मेरे देश के ऐसे लोग हैं जो बाबा साहेब को दिन ब दिन अपमानित करते हैं। साथियों, 15 अगस्त के दिन किसी भी स्कूल कॉलेज में, किसी भी सरकारी संस्थानों में बाबा साहेब का क्यों नहीं तस्वीर लगाया जाता है, क्यों नहीं माल्यार्पण किया जाता है? मुझे ये बात समझ में नहीं आती है कि बाबा साहेब ने जब देश का संविधान बनाया और सबको बराबर का अधिकार दिया और जब स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है या फिर हम जब गणतंत्र दिवस मनाते हैं, तब बाबा साहेब के बनाए हुए संविधान के लिखे हुए एक एक शब्दों का उल्लेखन करते हैं, पढ़ते हैं, लेकिन जब उनकी तस्वीर लगाने की बात आती है तो हम क्यों नहीं लगाते हैं? साथियों, ऐसे ही कई मामला सामने आया है जिसे राम लखन गौतम ने लिखा है। साथ में उन्होंने डीएम गोंडा को भी और डीजीपी को भी मेंशन किया है। आपको बताएंगे आखिर उन्होंने क्या लिखा। लेकिन सबसे बड़ी खबर ये सोचिए आप लोग कि दलित समाज को गाली देते देते ये लोग भूल गए, प्रधानमंत्री जी को भी गाली दे डाले। आपको बताएंगे वो कौन लोग हैं जो प्रधानमंत्री जी को भी गाली देते हैं और साथ में दलितों को भी अपशब्द भाषाओं से संबोधित करते हैं। बड़ी खबर दोस्तों यहाँ पर ये है कि कई मैंने उनका स्क्रीनशॉट ले लिया है। साथ में आपको ये भी बता दें कि चंद्रशेखर जब खुलकर दलितों के प्रति नहीं बोलते हैं तब दलित समाज का क्या बयान आता है, ये भी आपको बताएंगे। लेकिन सोचिए, सबसे बड़ी खबर दोस्तों ये है कि गोल्डन दास बनना आसान नहीं है। गोल्डन दास वैसे सभी बहुजन समाज के लोगों को बनना चाहिए। आपको जितनी भी क्लिप पहले दिखाई दी है उसका मतलब भी आपको मैं समझाता हूं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पराग और आप सभी का एक बार बहुत बहुत स्वागत है। साथियों, गोल्डन दास हर व्यक्ति को बनना चाहिए। बिहार में गोल्डन दास का बोलबाला है। साथियों, बहुजन आर्मी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं गोल्डन दास और चंद्रशेखर आज़ाद मायावती जी को अपना ये आइडियोलॉजी मानते हैं। साथ में आपको बता दें, गोल्डन दास ने अभी तक जितने भी काम लिए हैं शायद सभी कामों का उन्होंने इंसाफ दिलवाया है। साथ में आपको बता दें, ये किसी से भी नहीं डरते हैं, फिर चाहे वो पुलिस हो, दरोगा हो, डीएमएसपी कोई भी हो, क्योंकि इनको किसी भी व्यक्ति से डरने की ज़रूरत भी नहीं, क्योंकि इन्होंने बाबा साहेब के संविधान को पढ़ लिया है। आपको बता दें कि इन्होंने बाबा साहेब के संविधान के साथ-साथ तमाम वो सारी पुस्तकें पढ़ रखी है जो लोगों को इंसाफ दिलाने में मदद करती है इनकी। इसीलिए बाबा साहेब ने मूल मंत्र दिया था कि शिक्षित बनना है, संगठित रहना है, तब संघर्ष आपको करना है। ये बाबा साहेब के तीन मूल वचन हैं और इसी को फॉलो करते हुए गोल्डन दास बिहार में तमाम दलितों को, अति पिछड़ों को, गरीब पिछड़ों को, पिछड़ों को, मुसलमानों को और सर्वजात के लोगों को इंसाफ दिलाने का काम कर रहे हैं। तो गोल्डन दास की तरह सभी बहुजन समाज के लोगों को बनना चाहिए। कभी भीम आर्मी भी गोल्डन दास की तरह ही बोलती थी, लेकिन जब से राजनीतिक पार्टियां बनी है, आज़ाद समाज पार्टी, तब से चंद्रशेखर का बोलना कम हो चुका है। तो ये गोल्डन दास की हाईलाइटेड वीडियो थी, लेकिन आपको बता दें कि सूरज कुमार बौद्ध ने क्या लिखा है। दरअसल आपको बता दें कि एक व्यक्ति है जिसका नाम अभिषेक है और अभिषेक लगातार दलितों को और यहाँ तक कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी गाली दिया है। मैं उस गाली को यहाँ पर बताऊंगा नहीं क्योंकि कुछ गाइडलाइंस होते हैं, यूट्यूब का गाइडलाइंस होता है, साथ में पुलिस गाइडलाइंस भी होते हैं, जिसको लेकर के मैं बताऊंगा नहीं। आपको यहाँ पर स्क्रीनशॉट दिखाऊंगा, आप लोग खुद समझिए कि किस तरह से ये गाली दे रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को। साथियों, सबसे पहले आप यहाँ पर सूरज बौद्ध को किससे गाली दी गई है, आप यहाँ पर देखिए तो, और उसके बाद में देखिए डॉट डॉट करके क्या गाली दी गई है। औलाद जब भी कुछ ऐसी घटना होती है तो सवाल सरकार से करते हैं या अखिलेश यादव से, लालू यादव से। सोचिए। फिर यम डॉट डॉट देखिए और लिखा है मनुवादियों की नाजायज़ औलादें सुअर। सोचिए, ये कहा गया है सूरज कुमार बौद्ध को। आपको बता दें दोस्तों कि जब वोट दलितों ने अखिलेश यादव को वो दिया था और लालू प्रसाद यादव, तेजस्वी यादव को दिया था, तो ये किससे जाएंगे गुहार लगाने? मोदी से। काहे को मोदी से जाएंगे? तो ये बड़ी खबर है। लेकिन आप सोचिए कि जब आप वोट अखिलेश यादव को दे देते हैं, सैंतीस सांसद बन जाते हैं, लेकिन जब अखिलेश यादव से आप जवाब सवाल करेंगे तो सपाई गुंडे आपको गाली देंगे, ये आप सोच लीजिएगा। अब यहाँ पर दूसरा जो खबर आती है, ये देखिए, ये उसी व्यक्ति का आईडी है अभिषेक कुमार की। ये लिखता है कि ये देखिए, हाँ लिखते हैं डॉट डॉट मोदी साला, और बाकी देखिए, और जैसे कि लिखा है इसमें सारा कुछ आप पढ़ सकते हैं। जैसे इसके मालिक अडानी के ऊपर चोरी का इल्ज़ाम लगा, ये फिर डॉट डॉट देखिए लिखा हुआ है इसमें।
अपना और उसके बाद में ईडी कुत्ता, क्योंकि मैं ऐसे भाषा का इस्तेमाल नहीं करता हूँ तो मैं ऐसे बोल भी नहीं सकता और कुछ गाइडलाइंस भी होते हैं। तो आपको बता दें, इस पर लिखा सूरज कुमार बौद्ध ने कि प्रधानमंत्री को खुले तौर पर यह व्यक्ति गाली दे रहा है। आप कल्पना कर सकते हैं कि जब व्यक्ति प्रधानमंत्री को गाली दे सकता है तो इस देश के दलित पिछड़ों की क्या हैसियत है, उनको गाली क्यों नहीं देता होगा ये। आपको बता दें कि राम लखन गौतम ने लिखा, इनको आप फॉलो करिएगा, बहुजन समाज से आते हैं, दलित समाज से आते हैं और ये लगातार सभी मुद्दों पर आवाज़ उठाते हैं। राम लखन गौतम हैं, इनका ट्विटर अकाउंट है, आप पढ़िएगा एट द रेट इक्यानवे राम लखन है। तो आपको बता दें, इन्होंने डीजीपी और डीएम दोनों को जो है शेयर करते हुए लिखा कि सेरा पार तथा पूरे बहोरी विद्यालय कटरा बाजार जिला गोंडा में बाबा साहेब अंबेडकर जी की फोटो न लगाकर अपमानित किया गया। प्रधानाचार्य जी ने कहा कि हम बाबा साहेब का फोटो क्यों लगाएं, जिला प्रशासन से मांग है कि ऐसे प्रधानाचार्यों को तुरंत बर्खास्त किया जाए। साथियों, परम पूज्य बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की वजह से आज हम लोग आपके साथ वक्तव्य कर रहे हैं। जो दलित पिछड़े आदिवासी समाज, जो इस देश के मूल निवासी हैं, मुस्लिम समाज हैं, गरीब औरतें, ब्राह्मण, जितने भी लोग हैं, वो लोग बाबा साहेब के संविधान के बदौलत इस देश में बोल पा रहे हैं। उन्हें बोलने का आज़ादी संविधान दे रहा है और सारी चीज़ें संविधान दे रहा है, तो संविधान के लिखने वालों की तस्वीर स्कूलों में क्यों नहीं होनी चाहिए? आप सोचिए, पंद्रह अगस्त हो या गणतंत्र दिवस छब्बीस जनवरी हो, ऐसे मौके पर जब बाबा साहेब की तस्वीर नहीं लगती है तो इस देश के संविधान निर्माता और दलित पिछड़े आदिवासियों की भावनाओं का हनन होता है। बाकी आप लोग ज़रूर बताइएगा कि क्या बाबा साहेब की तस्वीर स्कूलों में होनी चाहिए या नहीं। साथियों, मैं आप लोगों से हाथ जोड़ के एक छोटी सी रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, प्लीज़ इस बात को आप गौर से सुनिएगा। साथियों, मैं आप लोगों से यह कहना चाहता हूँ, बहुत ही नरम दिल से कहना चाह रहा हूँ कि मैं इस समय थोड़ा आर्थिक तौर से गुजर रहा हूँ। आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा कि आप एक रुपये से जितना भी आप लोग डोनेशन करना चाहें तो इस नंबर पर कर सकते हैं। प्लीज़ बुरा मत मानिएगा, मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, विनती कर रहा हूँ, मैं आपके पैसे के पाई पाई का हिसाब दूंगा कि मैंने पैसा आपका कहाँ इन्वेस्ट किया है। प्लीज़ आप लोग इस समय मेरी मदद कीजिएगा। दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। जय भीम, नमो बुद्धाय।